Welcome back once again on MES study the educational platform. आज हम एनालाइज करेंगे, मैंने देखा बहुत सारे वीडियोज़ पढ़ रहे हैं AHC RO ARO 2021 expected cutoff या जो आंसर की आएगी। आ, वैसे तो एग्ज़ाम हो ही चुका है और अब इसमें पहले की तरह तो रह नहीं गया है कि पहले जो है आ, प्री की कट ऑफ आएगी फिर टाइपिंग के लिए तैयारी, तो मीन्स जो होना था वो हो चुका है, है ना। और इसमें कट ऑफ वगैरह बताना एक केवल आशा आशा वाली बात होगी कि अगर आपका कोई एग्ज़ाम नहीं है तो आप सोचेंगे, अदरवाइज़ जिनका भी एग्ज़ाम है आगे की तैयारी कर रहे हैं। आगे की तैयारी इन द सेंस जैसे अगर आपका आ, जैसे आ, किसी का आर ओ अच्छा गया तो अपना मेंस का तैयारी करेगा, अगर पी सी एस अच्छा गया पी सी एस मेंस की तैयारी करेगा। ऐसे आ, जो एस एस सी वाले एस्पिरेंट हैं उनका सी जी एल का मेंस का पेपर है और जो रेलवे वाले हैं उनका सी बी टू टू होना है, ठीक है। तो बाकी लोग बिजी हैं। वास्तव में एग्ज़ाम देने के बाद अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो इन चीज़ों की उतनी आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने देखा काफ़ी कुछ मिस इन्फॉर्मेशन है इस पर, तो मुझे लगा कि शायद एक वीडियो बनाना चाहिए। अदरवाइज़ मैं इतना इस पर इतना फोकस मुझे इस पर नहीं था। फिर भी आज हम डिस्कस करेंगे कि पहली चीज़ आंसर की कब आएगी और दूसरी चीज़ कट ऑफ क्या हो सकती है, ठीक है, क्योंकि इस बार पैटर्न काफ़ी कुछ चेंज था। पहली चीज़ जो एग्ज़ाम था वो ऑनलाइन हुआ, ठीक है, और दूसरी चीज़ क्या है कि इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होना है, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन और उससे कुछ चेंजेस आएंगे, आप इससे नकार नहीं सकते हैं, ठीक है। तो सारे फैक्टर को हम ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा टाइपिंग का जो इशू था उसमें किसी का 98% हुआ है, किसी का, तो उन उन फैक्टर्स को भी हम समझेंगे और उसके बाद, ठीक है, यहाँ मैं केवल एक नंबर नहीं रखना चाहता, मैं एक लॉजिकल वे से चीज़ों को आपके सामने रखना चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप इससे एग्री या डिसएग्री हो सकते हैं। अब आप देख सकते हैं एक एक पॉइंट पे हम बात करेंगे और कोई पॉइंट छूट जाए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उस पर भी आपको पर्सनली मैं जो भी आंसर रहेगा मेरे हिसाब से मैं दे दूंगा। पहले चीज़ आती है आंसर की। देखिए काफ़ी लोग कह रहे हैं आंसर की इसी वीक आ जाएगी, वो लॉजिक लगा रहे होंगे अपना कि एन टी ए एग्ज़ाम ली है तो N T A exam N T A exam ली है तो वो अमूमन जैसे एस आई का एग्ज़ाम था वो उसमें आ गया एक सप्ताह के अंदर, ऐसा लॉजिक लगा रहे हैं, ठीक है। आ, या सी जी एल का जैसे रहता है सिस्टम। देखिए इसमें क्या है कि आ, ये ठीक है आप लोग का एग्ज़ाम हो गया है, मीन्स आर ओ का हो गया, ए आर ओ का हो गया, ठीक है, और कंप्यूटर असिस्टेंट का हो गया, लेकिन अभी आपको ध्यान होगा जो एक ए आर ओ है आ, हिंदी वाला जो अलग से वैकेंसी आई थी और एक ए पी ओ है, तो अभी ये दो एग्ज़ाम होने बचे हुए हैं, ठीक है। तो जो संभवतः ये है, देखिए अभी इसका आंसर की निकाल देंगे। अगर आप जिन लोगों ने, जैसे मैंने आर ओ का पेपर भी दिया है, ए आर ओ का भी दिया है, बहुत से लोग ए आर ओ और कंप्यूटर असिस्टेंट का दिए होंगे, ठीक है। तो इसमें आपने ये देखा होगा कि इन इन एग्जाम्स में सिमिलरिटी है, मीन्स कुछ क्वेश्चन जो आर ओ में आए थे सिमिलर पैटर्न के क्वेश्चन ए आर ओ में आए। हम मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आर ओ का लेवल और ए आर ओ का लेवल सेम टू सेम था। स्वाभाविक तौर पर मैंने दोनों दिया और मैंने देखा कि आर ओ का लेवल थोड़ा सा हाई था, थोड़ा सा, ठीक है, और ए आर ओ का जो लेवल था उससे थोड़ा सा मीन्स इसमें इजी क्वेश्चन और मॉडरेट क्वेश्चन आपको इसके कंपेयर में ज़्यादा मिले, ठीक है। और कंप्यूटर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम हुआ आप उसे इससे आप थोड़ा सा इजी कह सकते हैं, ठीक है, तुलनात्मक रूप से। तो अभी अगर ये इस वीक मीन्स 21 को लास्ट पेपर जो कंप्यूटर असिस्टेंट का हुआ, और जैसे लोग लॉजिक लगा रहे हैं कि विद इन वीक यानी 28 या दिसंबर लास्ट तक वो निकाल देते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि इसमें ये पेपर देखते हुए जो इसका A R O, A P O इन चीज़ों का पेपर होने वाला है वो स्वाभाविक तौर पर अफेक्टेड होगा, क्योंकि ऑनलाइन में लोगों को उतने क्वेश्चन याद रहते नहीं हैं, ठीक है, 200 क्वेश्चन में। तो कहीं अगर इन्होंने आंसर की जारी कर दी और एक पेपर का जो पैटर्न होता है वो जो आगे जिनका R O, A R O और ए पी ओ का पेपर है वो एक पैटर्न पकड़ लेंगे और उसी हिसाब से स्टडी करेंगे तो रिजल्ट अफेक्टेड हो सकता है। इसलिए जो रिजल्ट है वो आपका जारी होगा संभवतः सात, सात जनवरी से सात जनवरी से चौदह जनवरी के बीच में, ठीक है। मीन्स ये आप कह लीजिए दस से चौदह के बीच में आपका ये जारी होने की संभावना है, ठीक है। तो पहली चीज़ ये आप क्लियर कीजिए कि जो रिजल्ट आना है दस से चौदह, ठीक है, ये आपका आ जाएगा आंसर की। आंसर की के बाद देखिए आपको एक सप्ताह का टाइम मिलेगा, आप मान लीजिए बीस इक्कीस तारीख तक, इक्कीस जनवरी तक आपको मिलेगा इसका जो ऑब्जेक्शन रहेगा, ठीक है, ऑब्जेक्शन करेंगे आप। ऑब्जेक्शन के बाद फिर से लगभग आपका तीस जनवरी के लगभग आपका फिर से जो एक आता है रिवाइज्ड जो आंसर की आएगी वो आएगी, और आप कह सकते हैं जो रिजल्ट आना है वो आपका फेब में आएगा। फेब में कब आएगा? फेब में आप मान लीजिए पंद्रह फरवरी तक आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। और अब काफ़ी लोग इसमें सोचेंगे कि इलेक्शन होना है यूपी में, ठीक है, तो इलेक्शन वगैरह का इन चीज़ों पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। ये चीज़ें पहले से निकली हुई हैं और हाई कोर्ट का है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और अगर रिजल्ट जो है ये पंद्रह फरवरी को निकलेगा तो उसी हिसाब से ज्वाइनिंग वगैरह जो होनी होगी आप एक महीने और मान लीजिए उसी हिसाब से होना होगा।
तो ये आपका मैंने बता दिया है, दस से आप चौदह जनवरी ये मान के चलिए इसके बीच में आ जाएगा, ठीक है। देखिए जब ऑफलाइन पेपर होता था तब भी ये बहुत लेट नहीं लगाता था। इसकी एक चीज़ आप मान के चलिए, जब ऑफलाइन पेपर होता था तब भी ये एक महीने के अंदर अंदर चीज़ों को इशू कर देता था। तो इस बार तो ऑनलाइन है, इस बार स्वाभाविक तौर पे एक्सपेक्ट करना कि जल्दी आएंगी चीज़ें स्वाभाविक है, लेकिन हमें वो फैक्टर भी ध्यान में रखना होगा। कट ऑफ की चर्चा हम अभी कर रहे हैं। नॉर्मलाइजेशन देखिए ए आर ओ में तीन शिफ्ट में हुए हैं, ठीक है। आ, जो आर ओ आर ओ का है इसमें छः शिफ्ट में हुए हैं, तीन दिन पेपर चला है, ठीक है। और जो ए आर ओ है, जो ए आर ओ है ये आपका चौदह से बीस चला है, यानी छः दिन चला है, आ, सात दिन चला है, यानी चौदह, इसका चौदह शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। और जो कंप्यूटर असिस्टेंट है इसका आपका दो शिफ्ट हुआ है, ठीक है। तो आप ये मान लीजिए कि जो आर ओ है और कंप्यूटर असिस्टेंट है इसमें इतना, इतना आपको वेरिएशन नहीं दिखेगा, लेकिन ए आर ओ में आपको दस से पंद्रह नंबर का इधर उधर दिख सकता है। इसमें तीन चार शिफ्ट जो कही जा रही हैं थोड़ा सा हार्ड में, जैसे बीस तारीख को जो बीस तारीख की जो शिफ्ट हुई थी, ठीक है, वो थोड़ा सा हार्ड आया था, ठीक है, जो सेकंड शिफ्ट थी। और इसके अलावा आप कह लीजिए जो सोलह तारीख का था, जो चौदह तारीख को सेकंड शिफ्ट में था, तो ऐसे लोग कहते हैं। अब इसमें वेरिएशन भी हो सकता है बिकॉज़ जो एक मोटे तौर पर स्टूडेंट का वो लिया जाता है तो वो अपने हिसाब से बताते हैं, लेकिन आप फिर भी मोटे तौर पर आप अगर मानेंगे तो इससे ज़्यादा का डिफरेंस नहीं आने वाला है, क्योंकि जो क्वेश्चन का पैटर्न था वो लगभग सिमिलर था, बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं था, ठीक है। आ, मतलब जो जोन था क्वेश्चन पूछने का वो लगभग वही था। तो इन चीज़ों को नॉर्मलाइजेशन को ध्यान में रखते हुए हम कट ऑफ को तय करेंगे। और पीपी जो पेपर था आपका ये जो है आ, कई सारे क्वेश्चन इजी थे, और ये अगर आप पेपर पहले भी देते रहें तो स्वाभाविक तौर पे इस पर कई सारे क्वेश्चन इजी रहते हैं, मॉडरेट क्वेश्चन रहते हैं, और अमूमन क्वेश्चन इसमें आप कह सकते हैं बिल्कुल इसमें आप कह सकते हैं कि दस से बारह परसेंट क्वेश्चन टफ थे, बाकी मॉडरेट थे। अगर आपने ठीक ठाक पढ़ाई की है तो आप 120 से 130 आप ऐसे स्कोर कर लेते, उसके बाद जो क्वेश्चन थे वो आपको मॉडरेट टू टफ आपको नज़र आते, ठीक है। टाइपिंग में देखिए सीधी सी बात है, इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज हो रहे हैं या कंफ्यूज किया जा रहा है। अगर आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे उसमें सीधा सा है कि अप्रॉक्स 500 वर्ड्स लिखा है, अप्रॉक्स लिखा है, ठीक है। तो अप्रॉक्स मतलब ये हुआ कि 500 का ये 525 530 वर्ड तक हो सकता है, ठीक है, 530 वर्ड्स तक हो सकता है। अगर अब आप मानिए कि हंड्रेड परसेंट उसमें दिखा रहा है, ठीक है, उसमें टाइपिंग आप कर रहे होंगे, आपने पेपर दिया है तो पता है। अब आपका ये हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट इसमें सारी चीज़ें हैं, यानी अगर आप एक वर्ड छोड़ रहे हैं तो ये हंड्रेड परसेंट में वो भी इंक्लूड है, ठीक है। और इसमें जो चीज़ें अगर आप कोई एक लाइन छोड़ रहे हैं, कुछ भी छूट रहा है, तो इसका सीधा सा ये कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। तो ये अगर 530 में 30 वर्ड छूट रहा है, ठीक है, फिर भी आपके पास 500 वर्ड बचते हैं। इसमें आपने चाहे सही टाइप किया हो, गलत टाइप किया हो, ठीक है, उस पर मैटर नहीं करता है। आपका 500 जो वर्ड है वो कंप्लीट होना चाहिए और स्पीड कितनी आनी चाहिए, पच्चीस वर्ड पर मिनट की आनी चाहिए। इससे कम होगा तब आप फेल हैं, ठीक है। तो बेवजह परेशान ना हो, चाहे वो 94 परसेंट हो, 98 हो, 96 हो, 101 हो, कोई चिंता नहीं करनी है। देखिए 500 का अगर 10 परसेंट आप निकालेंगे तो 50 वर्ड आएगा, ठीक है। यानी पचास वर्ड, इसमें अगर 30 वर्ड एक्स्ट्रा माने हम तो 500 का आप 5 परसेंट मानेंगे 25 वर्ड, यानी अगर आपका 95 परसेंट के नीचे है तो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि कितने वर्ड थे एक्चुअली, ठीक है। अगर 540 550 वर्ड थे तब उसमें भी चांसेस रहेगा, लेकिन इस पर मेरे ख्याल से माथा पच्ची करना बहुत बुद्धिमानी का काम नहीं होगा। ये आपको अभी लास्ट टाइम के लिए छोड़ देना ही उचित होगा। ज्वाइनिंग आपका मैंने बता ही दिया है कि ज्वाइनिंग आपकी जो होगी वो होगी मार्च अप्रैल के बीच में हो सकती है, ठीक है। और इसके बाद अब हम बात करें कट ऑफ के बारे में और उनके फैक्टर के बारे में। आप यहाँ एक ओवरव्यू देख सकते हैं कि जो वैकेंसी है वो आरओ की जो है वो है छियालीस पोस्ट थी और ए आर ओ की ठीक ठाक पोस्ट थी। हाँ, पहले के कंपेयर में कहेंगे तो काफ़ी पोस्ट थी, तीन सौ पचास। इसका रीज़न कहीं ना कहीं कोविड भी रहा है, जिसके कारण ये लगभग वैकेंसीज आती रहती हैं अमूमन साल या दो साल में, तो उस हिसाब से वैकेंसी काफ़ी थी। और ये है कंप्यूटर असिस्टेंट की, ठीक है, इसमें जनरल की केवल आठ सीट थी। और ये आपका जो है जब फॉर्म भरना था उसकी डेट है। और ये है आपका इंक्लूडिंग जो आपका और भी आरओ का पेपर होने वाला है वो सब ऐड करके है, ठीक है। एक बात मैं और डिस्कस करना चाहूँगा, टाइपिंग की बात तो मैंने डिस्कस कर ली। देखिए उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया, आरओ का पेपर तो काफ़ी लोगों ने छोड़ा भी छोड़ा भी था। मतलब आरओ का पेपर मेरे ख्याल से जितना मैंने देखा तो लगभग पैंतालीस परसेंट के लगभग उसमें रही। और जो आपका ए आर ओ था, ए आर ओ में लगभग सत्तर परसेंट अटेंडेंस रही, क्योंकि लोग आर ओ का पेपर दिए तो उसमें एक पेपर देने के बाद एक आइडिया लगा, लोगों को पता चला कि नहीं पेपर जो है, जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो काफ़ी जो है इजी पूछे जा रहे हैं और कुछ क्वेश्चन जो हैं जो आप कह सकते हैं कि फाइनल डिसाइड करेंगे सिलेक्शन होना या नहीं, वो मॉडरेट और टफ हैं, तो लोगों की हिम्मत थोड़ी थोड़ा सा बढ़ी, ठीक है। और इसके अलावा एक जो दूसरा फैक्टर था बहुत बड़ा, लोग एग्ज़ाम में जो आए वो था टाइपिंग मैटर, ठीक है। पहले जो टाइपिंग होती थी वो काफ़ी टफ आती थी, ठीक है, जिन लोगों ने दिया था दिया है उनको पता है, तो वो टफ आती थी। लेकिन इस बार का मैटर जब लोगों ने बताया नहीं, जितना यूट्यूब पे डरा दिया गया था, ठीक है, कि बहुत टफ आएगा मैटर, उस हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक मैटर था। मैंने भी दिया तो आराम से पंद्रह सोलह मिनट में कंप्लीट हो जा हो गया था, ठीक है। तो ये जो है ये भी एक अच्छा खासा फैक्टर है, इसमें काफ़ी लोग पास हुए हैं, ठीक है। तो ये कोई बड़ा फैक्टर नहीं है टाइपिंग वाला। इंग्लिश में काफ़ी लोग तर्क दे रहे हैं कि इंग्लिश, देखिए इंग्लिश एक लैंग्वेज है, हाँ इंग्लिश एक लैंग्वेज है। अब लोग कह रहे हैं पहले पचास क्वेश्चन था और इस बार जो है दस क्वेश्चन है, तो इस कारण जो है इसकी कट ऑफ डाउन चली जाएगी। देखिए ये सोचना बहुत लॉजिकल नहीं है, बिकॉज़ जैसे आपके लिए हिंदी होती है, ठीक है, आपको हिंदी आती है, अब हिंदी पूछेंगे तो आपके हिंदी में बहुत कम मार्क्स नहीं आएंगे, ठीक है। और सिमिलरली जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, ठीक है, जिनको इंग्लिश आती है ठीक ठाक, उनके लिए सिमिलर वे इंग्लिश होती है। तो इंग्लिश मेन फैक्ट मेन फैक्टर नहीं रहता है, इसके कारण कट ऑफ हाई जाता रहा है, ठीक है। लेकिन अगर इसी के स्थान पे अगर जीके के क्वेश्चन बढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है, स्पेशली आप एग्रीकल्चर देख लीजिए, ठीक है, एग्रीकल्चर के क्वेश्चन और किसके थे, एग्रीकल्चर के अलावा कंप्यूटर के क्वेश्चन, ठीक है। तो ये सब मेन फैक्टर हैं। मींस इंग्लिश के क्वेश्चन आप आ रहे हैं तो आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं तो उसमें आप थोड़ा बहुत दिमाग लगा के आप कर सकते थे, ठीक है। तुक्का मारने में भी इसमें थोड़ा सा इजी रहता है। लेकिन एग्रीकल्चर और कंप्यूटर के पेपर जो अगर आप कंपेयर करेंगे तो जैसे 2016 में थोड़ा सा पेपर बनाया गया था, वैसे आप कह सकते हैं, मतलब लेवल ठीक ठाक था इसका, अच्छा लेवल था। मीन्स अगर आप ए, एक चीज़ को आप ये फैक्टर मानते हुए डाउन कर रहे हैं कि इंग्लिश इस बार दस क्वेश्चन थी इसलिए जो है कट ऑफ हाई मान रहे हैं, ठीक है, या कोई आ, मान रहा है कि एग्रीकल्चर और कंप्यूटर आ गया इसलिए टफ था, तो मैं मानता हूँ कि ओवरऑल अगर आप पेपर देखेंगे तो पेपर जो है वो लगभग वैसा ही था जैसा कि पहले आए हुए थे, ठीक है, पहले आ चुके हैं आ चुके हैं पेपर। लेकिन टाइपिंग और आपका जो ये बाकी फैक्टर हैं जैसे इंग्लिश का एग्रीकल्चर कंप्यूटर बढ़े थोड़ा सा, तो ओवरऑल आप इसे कह सकते हैं कि बैलेंस्ड हो गया। यूपी स्पेशल से भी अच्छे क्वेश्चन आए थे, तो इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए कट ऑफ जो है वो स्वाभाविक तौर पर अफेक्टेड होगी, और किस हिसाब से होगी मैं आपको दिखाता हूँ, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। ये आप यहाँ देख सकते हैं, और ये मैंने जो कट ऑफ किया है ये है आर ओ के लिए और ये है आपका ए आर ओ के लिए, ठीक है।
और जो कंप्यूटर असिस्टेंट का है आ, उसका आप इससे आप माइन कुछ मार्क्स घटा सकते हैं। उसका मैंने बेल एनालाइज किया नहीं रियली है, ठीक है, तो उस उसके बारे में मैं कुछ कहूँगा नहीं। लेकिन आर ओ ए आर ओ का आप देख सकते हैं, आर ओ का जो कट ऑफ है वो 210 प्लस माइनस सिक्स जाएगा। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 204 प्लस माइनस चार जाएगा। ओ बी सी 203 प्लस माइनस फाइव जाएगा। एस सी का एक सौ सतासी प्लस माइनस थ्री रहेगा। एस टी का एक सौ पचहत्तर प्लस माइनस सेवन रहेगा। और इसी हिसाब से अगर आप ए आर ओ का कहेंगे तो ए आर ओ का आर ओ के कंपेयर में थोड़ा सा आ, जो मार्क्स रहेगा वो डाउन रहेगा, ठीक है। तो 205 प्लस माइनस ये हो जाएगा। ई डब्ल्यू एस का ई डब्ल्यू एस का आप देख सकते हैं 198 प्लस माइनस सिक्स हो जाएगा। और वहीं बात करें ओ बी सी का तो इसमें two hundred plus minus four हो जाएगा। एस सी का 182 प्लस माइनस फाइव और एस टी का हो जा हो, हो सकता है 172 प्लस माइनस सिक्स। तो मेरे ख्याल से मैंने सभी जितने पॉइंट्स थे मैंने बात कर लिया है अबाउट आंसर की, ठीक है। आंसर की कब आना है, रिजल्ट कब आना है, ज्वाइनिंग कब हो सकती है, इसके अलावा जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी उसके बारे में बात कर लिया। फिर भी अगर आपको किसी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए तो आप जो है कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वो लाइक कीजिए, अगर नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you very much for watching this video.